नमस्कार दोस्तों, मैं अथर्व तिवारी Aakar IAS की इस ऑनलाइन कोर्स में आप सभी का स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, संस्थान ने जो ऑनलाइन कोर्स 15 जुलाई 2020 से प्रारंभ किया था, उसके संबंध में हम सभी शिक्षकों ने आपको पहले ही यह जानकारी दे दी थी कि हमारे सभी वीडियो 25 जुलाई 2020 तक Aakar IAS के यूट्यूब चैनल पे भी अपलोड किए जाएंगे। लेकिन इसके बाद के सभी वीडियो निरंतर रूप से देखने के लिए आप सभी विद्यार्थियों को हमारे Aakar IAS के एप्लीकेशन के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा या एडमिशन लेना होगा। विद्यार्थियों, हर एक संस्थान के सफलतापूर्वक संचालन के लिए संस्थान को वित्तीय सहयोग की भी आवश्यकता होती है और बिना आप लोगों के सहयोग के संस्थान निरंतर रूप से कार्य नहीं कर सकता है। यद्यपि हमने पूरा प्रयास किया है कि इस ऑनलाइन कोर्स में फीस नॉमिनल रखी जाए ताकि जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत नहीं भी हो वो भी संस्थान के इस ऑनलाइन कोर्स से जुड़ सके। हालांकि हमने अपने उन विद्यार्थियों के लिए यह कोर्स पूर्णतः मुफ्त रखा है जो विद्यार्थी लॉकडाउन के पहले संस्थान में अध्ययनरत थे, लेकिन यदि नए विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारी ऑनलाइन क्लासेस के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो उन्हें अब अपना एडमिशन करवाना होगा। एडमिशन करवाने के लिए जो गाइडलाइंस होगी उसके संबंध में एक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे कल शाम तक अपलोड किया जाएगा और उस वीडियो की लिंक Aakar IAS के Facebook पेज पर भी उपलब्ध कराई जाएगी। उस वीडियो में दिए गए निर्देशों का पालन करके आप आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और हमारे इस कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं। विद्यार्थियों, एक बार पुनः मैं पूरे विश्वास से संपूर्ण संस्थान की ओर से आप सभी से यह कहना चाहता हूं कि हम सभी शिक्षक बेहतर से बेहतर कार्य करने के लिए प्रतिबद्ध हैं और इस ऑनलाइन कोर्स में निरंतर अपने आप में सुधार करते रहेंगे और आप लोगों को बेहतर से बेहतर शिक्षा देने का प्रयास करते रहेंगे। इस दौरान आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों ने कुछ बहुत अच्छे और महत्वपूर्ण सुझाव भी हमें दिए। हम कोशिश करेंगे कि भविष्य में आपके द्वारा दी गई उस सलाह को हम इम्प्लीमेंट कर सकें ताकि हमारी ये क्लासेस आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा उपयोगी हो सकें। तो दोस्तों, यद्यपि हमने जो सीरीज 15 जुलाई 2020 से प्रारंभ की थी, जिसमें सभी शिक्षक अपने अपनी क्लासेस को कंटिन्यू रिकॉर्ड कर रहे थे और उन कंटिन्यू रिकॉर्ड किए गए वीडियो को Aakar IAS के यूट्यूब चैनल पे शेयर कर रहे थे, उस सीरीज का समापन 25 जुलाई 2020 में हो रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी सभी शिक्षक अपने अपने विषयों के महत्वपूर्ण चैप्टर से रिलेटेड वीडियो निरंतर संस्थान के इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। तो विद्यार्थियों, पूरे संस्थान की ओर से मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि जल्दी से एडमिशन लेकर के आप अपनी सीट सिक्योर करें और हमारे इस प्रोग्राम को या इस सीरीज को कंटिन्यू देख सकें। दोस्तों, आगे हम लोग लास्ट क्लास में जो कुछ भी हमने पढ़ा था उसे एक बार पुनः रिवाइज करेंगे और उसके उपरांत हम आज की क्लास में महमूद गजनवी के संबंध में विस्तार से पढ़ने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने अरब आक्रमण के संबंध में पढ़ा था। पहले हम आज की इस क्लास में अरब आक्रमण से संबंधित क्लास को रिवाइज करेंगे और फिर हम आगे तुर्क आक्रमण के संबंध में जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बहुत जल्दी से हम अरब आक्रमण से संबंधित क्लास को रिवाइज करते हैं। अरब आक्रमण से संबंधित पहला महत्वपूर्ण प्रश्न यह पूछा जा सकता है कि भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण कहां के मुसलमानों के द्वारा किया गया? तो भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण अरब के मुसलमानों के द्वारा किया गया था या अरबों के द्वारा किया गया था? यह प्रश्न अत्यंत ही महत्वपूर्ण है जो प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से आप लोगों को याद रखना है। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न यह पूछा जा सकता है कि भारत पर अरबों के द्वारा या मुसलमानों के द्वारा प्रथम सफल आक्रमण कब किया गया था? 712 ईस्वी में किया गया था। किसके नेतृत्व में किया गया था? मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में किया गया था। किस राज्य के विरुद्ध किया गया था? सिंध के विरुद्ध किया गया था। और उस समय सिंध का शासक कौन था? तो उस समय सिंध का शासक दाहिर था। तो दोस्तों, इन दो लाइन से संबंधित कई महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकते हैं। पहला महत्वपूर्ण प्रश्न कि भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम मुसलमान कौन थे? तो भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम मुसलमान अरब थे। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न, भारत पर मुसलमानों ने या अरबों ने सर्वप्रथम आक्रमण कब किया? 712 ईस्वी में किया। किसके नेतृत्व में किया? मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में किया। किस राज्य के विरुद्ध किया? सिंध के विरुद्ध किया। और किस शासक के विरुद्ध किया? तो सिंध के शासक दाहिर के विरुद्ध किया।
आगे हमने यह देखा था कि सिंध में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना चाच के द्वारा की गई थी और चाच का पुत्र दाहिर ही उसका उत्तराधिकारी हुआ था। उसी दाहिर के समय पे मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण करके सिंध में मुस्लिम साम्राज्य कुछ समय के लिए स्थापित किया था। तो यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जा सकता है कि अरबों ने जब सिंध पर आक्रमण किया, उस समय सिंध का शासक दाहिर था और दाहिर किसका उत्तराधिकारी था? तो दाहिर चाच का उत्तराधिकारी था। दोस्तों, सिंध में होने वाले अरब के इस आक्रमण की जानकारी हमें चचनामा नामक पुस्तक से प्राप्त होती है। चचनामा की रचना मूल रूप से अरबी भाषा में की गई थी। यद्यपि चचनामा के लेखक को लेकर के विवाद है, फिर भी हम ऐसा मान सकते हैं कि चचनामा का लेखक अली अहमद था। तो हमें 712 ईस्वी में सिंध पर किए गए अरबों के आक्रमण की जानकारी किस पुस्तक से प्राप्त होती है? चचनामा नामक पुस्तक से प्राप्त होती है। चचनामा की रचना किसके द्वारा की गई थी? अली अहमद के द्वारा की गई थी। और मूल रूप से किस भाषा में की गई थी? अरबी भाषा में की गई थी। तो ये पार्ट भी महत्वपूर्ण है, आप लोगों को याद होना चाहिए। अगली बात यह है कि आगे चल करके चचनामा का फारसी भाषा में अनुवाद अबू बक्र कुफी के द्वारा फतेहनामा नाम से किया गया था। आप चाहें तो इस तथ्य को याद रख सकते हैं, चाहें तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। दोस्तों, अगली महत्वपूर्ण बात कि अरबों के द्वारा 712 ईस्वी में जो सिंध पर आक्रमण हुआ, उस आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो अरब आक्रमण का प्रमुख उद्देश्य भारत से धन दौलत प्राप्त करना और भारत में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था। अरब आक्रमण का उद्देश्य भारत में किसी स्थायी मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना करना नहीं था। मैंने आपको बताया था क्योंकि सऊदी अरब और भारत के बीच की दूरी बहुत ज़्यादा थी और सऊदी अरब में बैठ करके खलीफा या अरब के लोग भारत पर अपना प्रभावी नियंत्रण स्थापित नहीं कर सकते थे। यही कारण है कि जब 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों ने सिंध पर आक्रमण किया, तब उस आक्रमण का उद्देश्य भारत में किसी स्थायी मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना करना नहीं, बल्कि भारत से धन दौलत प्राप्त करना और भारत में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था। तो ये पॉइंट्स भी महत्वपूर्ण हैं जो प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। हमने देखा था कि तत्कालिक कारण यह था, इराक के शासक हज्जाज के एक जहाज़ को सिंध के देबल नामक बंदरगाह पर लूट लिया जाना और हज्जाज ने जब सिंध के शासक दाहिर से हरियाणा मांगा तो दाहिर ने हरियाणा देने से इनकार कर दिया। इसलिए हज्जाज ने खलीफा से अनुमति प्राप्त करके अपने दो सेना नायकों उबैदुल्ला और बुदैल को सिंध पर आक्रमण करने के लिए भेजा, लेकिन वो सफल नहीं हो सके। और फिर अल्टीमेटली हज्जाज ने 712 ईस्वी में अपने गुलाम और अपने दामाद मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में सिंध में सेना भेजी और मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में सिंध के नगर देवल पर आक्रमण करके देवल को जीता। उसके उपरांत उसके द्वारा निरून, सेहवान, राबर, ब्राह्मणाबाद और सबसे अंत में सिंध की राजधानी अरोर को जीता गया। यहाँ यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि मोहम्मद बिन कासिम ने किस युद्ध में दाहिर को पराजित किया था? तो मोहम्मद बिन कासिम ने राबर के युद्ध में दाहिर को पराजित किया था। राबर की लड़ाई 20 जून 712 ईस्वी में हुई थी। राबर सिंध स्थित एक महत्वपूर्ण नगर था। इसके उपरांत मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा अंतिम रूप से सिंध की राजधानी अरोर पर आक्रमण किया गया और अरोर की विजय सिंध में अरबों के द्वारा की गई अंतिम विजय थी। इस तरह से 712 ईस्वी में अरबों की सिंध विजय कंप्लीट हुई। इसके उपरांत मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध जीतने के पश्चात 713 ईस्वी में मुल्तान पर भी आक्रमण किया और मुल्तान को भी मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा जीता गया। कहते हैं, अरबों को मुल्तान से इतना सोना मिला कि इतिहास में अरबों के द्वारा मुल्तान को स्वर्ण नगर या स्वर्ण नगरी कहा गया। और यह मुल्तान की विजय अरबों के द्वारा भारत पर की गई अंतिम विजय थी। तो सिंध पर की गई अंतिम विजय, अरोर की विजय और भारत में की गई अंतिम विजय मुल्तान की विजय को माना जाता है। क्लियर है दोस्तों? आगे हम लोगों ने महत्वपूर्ण तथ्य ये देखा कि अरब भारत के अन्य क्षेत्रों में प्रवेश नहीं कर सके। मोहम्मद बिन कासिम की भी दो वर्षों के उपरांत मृत्यु हो गई और अरबों ने किसी तरह से सिंध व मुल्तान पर 871 ईस्वी तक अपना अधिकार बनाए रखा, लेकिन इसके उपरांत अरबों को भारत छोड़ करके वापस जाना पड़ा। दोस्तों, इस अरब आक्रमण का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इस अरब आक्रमण के परिणाम स्वरूप भारत में एक नए धर्म का आगमन हुआ, जिसे इस्लाम धर्म के नाम से जाना जाता है। और इसी आक्रमण के परिणाम स्वरूप जितने समय तक अरब के लोग भारत में रहे तो उन अरब के लोगों के द्वारा ही सबसे पहली बार भारतीयों के लिए हिंदू शब्द का प्रयोग किया गया। तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारतीयों को सर्वप्रथम हिंदू किनके द्वारा कहा गया था? अरबों के द्वारा किया गया था। इसी बीच जब मोहम्मद बिन कासिम ने देवल पर अपना अधिकार स्थापित किया था, तब मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा देवल में रहने वाले हिंदुओं पर एक कर लगाया गया था। उस कर को इतिहास में जजिया कर के नाम से जाना जाता है। तो एक प्रश्न यह महत्वपूर्ण रूप से पूछा जा सकता है कि भारत में सर्वप्रथम जजिया कर किसके द्वारा लगाया गया था? मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा लगाया गया था। और कहाँ के हिंदुओं पर लगाया गया था? तो सिंध के नगर देवल के हिंदुओं पर लगाया गया था। दोस्तों, अरबों के द्वारा ही भारत में खजूर की खेती एवं ऊंट पालन प्रारंभ किया गया था।
आगे हमने देखा कि इस अरब अरब आक्रमण का अरबों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो अरबों को इससे कई लाभ हुए। अरबों को भारत से न केवल धन संपत्ति प्राप्त हुई, बल्कि अरब के लोग जब भारत से वापस अरब गए तो वो भारत की ज्ञान विज्ञान की कई पुस्तकें भी अरब ले गए और वहां उन पुस्तकों का अरबी भाषा में अनुवाद किया गया और जिससे भारत के संचित ज्ञान का लाभ अरबों को भी प्राप्त हो सका। इस बीच अरबों के द्वारा भारत से दो महत्वपूर्ण पुस्तकें अरब ले जाई गई थीं। पहली महत्वपूर्ण पुस्तक ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, जिसे ब्रह्म सिद्धांत भी कुछ पुस्तकों में कहा गया है, और दूसरी पुस्तक खंड खाद्यक, जिसे कुछ पुस्तकों में खंडना खंडयक भी कहा गया है। ये दोनों पुस्तकें ब्रह्मगुप्त के द्वारा लिखी गई थीं और ये दोनों पुस्तकें क्रमशः गणित एवं ज्योतिषी से संबंधित पुस्तकें थीं। इन दोनों पुस्तकों को अरब के लोग अपने साथ अरब ले गए और वहां अल फजारी या अल हजारी के द्वारा इनका अरबी भाषा में अनुवाद किया गया। इस तरह से इन पुस्तकों में लिखित गणित एवं ज्योतिषी के ज्ञान का लाभ अरबों को भी प्राप्त हुआ। इसलिए इतिहासकार यह मानते हैं कि अरब के लोग गणित एवं ज्योतिषी के क्षेत्र में भारत के ऋणी हैं। तो ये हमने भारत पर हुआ अरब आक्रमण के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को रिवाइज करने का प्रयास किया है। आगे हम पढ़ना प्रारंभ करते हैं भारत में हुए तुर्क आक्रमण। तो दोस्तों, जब अरबों ने अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए या धन दौलत प्राप्त करने के लिए या इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए सऊदी अरब के अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों पर आक्रमण किए, तो अरबों ने ईरान पर भी आक्रमण किए और अरबों के ईरान पर होने वाले निरंतर आक्रमण से परेशान होकर के बहुत सारे ईरानी ईरान छोड़ करके तुर्कमेनिस्तान भाग गए। वही ईरानी आगे चल करके तुर्क कहलाए और उन्हीं ईरानियों ने आगे चल करके इस्लाम धर्म भी स्वीकार कर लिया। उन्हीं ईरानियों में से एक महत्वपूर्ण ईरानी हुआ अल्पतगीन, जो अब तुर्क कहलाया जाने लगा था। उसी अल्पतगीन ने नौ ईस्वी में अफगानिस्तान स्थित गजनी में एक स्वतंत्र तुर्क राज्य की स्थापना की। तो तुर्क राज्य का संस्थापक कौन था? अल्पतगीन था। अल्पतगीन ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? अफगानिस्तान स्थित गजनी में स्थापित की थी। दोस्तों, इसी अल्पतगीन का उत्तराधिकारी इसहाक, बलक्तगीन और पीराई हुआ और पीराई का उत्तराधिकारी अल्पतगीन का गुलाम और अल्पतगीन का दामाद सुबुक्तगीन हुआ।
जब सुबुक्तगीन गजनी का शासक था, उस समय भारत में कश्मीर क्षेत्र में हिंदू शाही वंश के शासकों का अधिकार था और इस समय हिंदू शाही वंश का शासक जयपाल शासक था। तो जयपाल और सुबुक्तगीन के राज्य की सीमाएँ एक दूसरे से टकराती थीं, इसलिए अक्सर इन दोनों के मध्य संघर्ष होते रहते थे। माना जाता है ज्यादातर मौकों पर सुबुक्तगीन ने जयपाल को पराजित। तो दोस्तों, ऐसा प्रथम तुर्क आक्रमणकारी कौन था जिसने भारतीय क्षेत्र पर आक्रमण किए थे? तो उसका नाम था सुबुक्तगीन। या फिर यदि मैं आपसे पूछूँ कि गजनी एवं हिंदू शाही राज्य के मध्य एक लंबा संघर्ष गजनी के किस शासक के समय प्रारंभ हुआ, तो सुबुक्तगीन के समय प्रारंभ हुआ। या फिर यही प्रश्न मैं इस तरह से पूछूँ कि गजनी और हिंदू शाही राज्य के मध्य एक लंबा संघर्ष हिंदू शाही राज्य के किस शासक के समय प्रारंभ हुआ, तो जयपाल के समय प्रारंभ हुआ। तो भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्क आक्रमणकारी सुबुक्तगीन था। सुबुक्तगीन ने 977 ईस्वी से नौ ईस्वी तक शासन किया। मरने से पहले इसने अपना उत्तराधिकारी अपने छोटे पुत्र इस्माइल को घोषित किया, लेकिन इस्माइल के बड़े भाई महमूद गजनवी ने साल भर के भीतर ही इस्माइल की हत्या करके गजनी की राजगद्दी पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। इस तरह से नौ ईस्वी में गजनी की गद्दी पर महमूद गजनवी बैठा और इसी महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए। तो अगला हमारा महत्वपूर्ण चैप्टर है महमूद गजनवी और महमूद गजनवी के द्वारा भारत पर किए गए सत्रह आक्रमण। क्लियर है विद्यार्थियों? महमूद गजनवी ने नौ ईस्वी से लेकर के 1030 ईस्वी तक शासन किया था। दोस्तों, महमूद गजनवी किसका उत्तराधिकारी था? इस्माइल का उत्तराधिकारी था और कहां का शासक था? गजनी का शासक था। राजगद्दी प्राप्त करने के पश्चात महमूद गजनवी ने एक विशाल तुर्क राज्य की स्थापना की और उस विशाल तुर्क राज्य में शासन करने की अनुमति खलीफा से प्राप्त की। उस समय खलीफा बगदाद में बैठते थे। खलीफा अरकादिल बिल्लाह ने महमूद गजनवी को गजनी का शासक स्वीकार किया और पहली बार खलीफा के द्वारा किसी मुस्लिम शासक को सुल्तान की उपाधि दी गई।
तो दोस्तों, एक प्रश्न यह बहुत महत्वपूर्ण है कि सर्वप्रथम किस मुस्लिम शासक को खलीफा के द्वारा सुल्तान की उपाधि दी गई थी? महमूद गजनवी को दी गई थी। क्यों? क्योंकि महमूद गजनवी ने खलीफा के प्रति अपनी स्वामी भक्ति प्रदर्शित करते हुए एक विशाल तुर्क राज्य में शासन करने की अनुमति या शासन करने की सनद खलीफा से प्राप्त की थी। इस तरह से चूंकि महमूद गजनवी ने खलीफा को सम्मान दिया था, इसलिए खुश होकर के खलीफा ने महमूद गजनवी को सुल्तान की उपाधि दी थी। साथ ही साथ खलीफा ने महमूद गजनवी को यमीन उद-दौला और अमीन उल मिल्लत की भी उपाधि दी थी। यमीन उद-दौला का मतलब होता है साम्राज्य की दाहिनी भुजा और अमीन उल मिल्लत का अर्थ होता है इस्लाम धर्म का संरक्षक। तो ये दोनों उपाधियां यमीन उद-दौला और अमीन उल मिल्लत महमूद गजनवी को प्राप्त हुई थी, जो कि बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्लाह के द्वारा दी गई थी। क्लियर है विद्यार्थियों? इन उपाधियों को प्राप्त करने के उपरांत महमूद गजनवी बहुत खुश हुआ और उसने उसी अवसर पर खलीफा को यह वचन दिया कि मैं जब तक जीवित रहूंगा तब तक भारत पर आक्रमण करूंगा, काफिरों के देश पर आक्रमण करूंगा और वहां से धन दौलत लूट करके लाऊंगा, ताकि उस धन दौलत का इस्तेमाल मुस्लिम साम्राज्य के विस्तार में किया जा सके। साथ ही साथ भारत में अपने द्वारा किए गए आक्रमण के दौरान मैं इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार भी करूंगा। तो महमूद गजनवी ने भारत में माना जाता है सत्रह बार आक्रमण किए। कितने आक्रमण किए? सत्रह आक्रमण। इन सत्रह आक्रमणों की संख्या सर्वप्रथम ब्रिटिश इतिहासकार सर हेनरी इलियट के द्वारा बताई गई है। यद्यपि कुछ अन्य इतिहासकार महमूद गजनवी के द्वारा भारत पर किए गए आक्रमणों की संख्या सत्रह न मान करके बारह मानते हैं, लेकिन इतिहास में मान्य मत यही है कि महमूद गजनवी ने कुल भारत में सत्रह आक्रमण किए थे। और मैंने पहले ही बताया कि महमूद गजनवी के द्वारा भारत पर किए गए आक्रमण के पीछे उद्देश्य क्या थे। पहला उद्देश्य था भारत से धन दौलत प्राप्त करना और दूसरा उद्देश्य था भारत में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना। महमूद गजनवी के आक्रमण का उद्देश्य भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना करना नहीं था। अब ये सत्रह आक्रमण तो महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन इनमें जो आक्रमण महत्वपूर्ण है हम उन्हें जल्दी से पढ़ने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, महमूद गजनवी के द्वारा भारत में प्रथम आक्रमण एक हज़ार ईस्वी में हिंदू शाही राज्य की सीमा में स्थित कुछ दुर्गों पर किया गया। मैंने आपको बताया था कि गजनी राज्य और हिंदू शाही राज्य की सीमाएँ एक दूसरे से लगती थीं और हिंदू शाही राज्य की सीमा में कुछ दुर्ग थे। उन दुर्गों पर सर्वप्रथम महमूद गजनवी ने एक हज़ार ईस्वी में आक्रमण किया और आसानी से उन दुर्गों को जीत करके महमूद गजनवी गजनी वापस चला गया। तो पहला प्रश्न यह पूछा जा सकता है कि महमूद गजनवी ने भारत में प्रथम आक्रमण कब किया था? एक हज़ार ईस्वी में किया था। किसके विरुद्ध किया था? हिंदू शाही राज्य के विरुद्ध किया था। फिर महमूद गजनवी ने भारत में अपना दूसरा आक्रमण 1001 ईस्वी में किया। यह आक्रमण 1001 ईस्वी से 1002 ईस्वी तक चला। इस आक्रमण के दौरान महमूद गजनवी ने सबसे पहले पेशावर पर आक्रमण किया और हिंदू शाही राज्य के शासक जयपाल को पराजित किया। यहाँ महमूद गजनवी के द्वारा जयपाल और उसके समस्त पुत्रों और पौत्रों को गिरफ़्तार कर लिया गया। आगे बढ़कर के महमूद गजनवी ने हिंदू शाही राज्य की राजधानी वहिंद पर भी आक्रमण किया और वहिंद में लूटमार की और वहाँ से धन दौलत लूट करके इन समस्त लोगों को बंदी बना करके अपने साथ गजनी ले गया। गजनी में महमूद गजनवी ने जयपाल को हरजाना लेकर के छोड़ दिया। माना जाता है जयपाल ने हरजाने के रूप में 25 हाथी और दो लाख पचास हज़ार स्वर्ण मुद्राएँ अर्थात दीनार मुद्राएँ दी। जयपाल वापस गजनी आया, लेकिन गजनी आकर के उसे आत्मग्लानि महसूस हुई क्योंकि वो निरंतर पराजित हो रहा था। हमने देखा था कि सुबुक्तगीन के विरुद्ध भी जयपाल कई बार पराजित हुआ था और यहाँ महमूद गजनवी से भी चूँकि जयपाल पराजित हुआ था, इसलिए स्वयं को अपमानित महसूस करते हुए जयपाल ने आत्मदाह कर लिया, आत्महत्या कर ली। लेकिन मरने से पहले जयपाल ने हिंदू शाही राज्य की राजगद्दी अपने पुत्र आनंद पाल को सौंपी। तो अब हिंदू शाही राज्य का नया शासक कौन बना? आनंद पाल बना। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है कि महमूद गजनवी से पराजित होने के उपरांत हिंदू शाही राज्य के किस शासक ने आत्महत्या कर ली थी? उसका नाम था जयपाल। ये जयपाल नाम याद रखना है दोस्तों। हिंदू शाही राज्य को जीतने के उपरांत जयपाल की मृत्यु हो गई थी और जयपाल की मृत्यु के उपरांत हिंदू शाही राज्य का नया शासक आनंदपाल हुआ था। हम महमूद गजनबी के आक्रमण को आगे पढ़ें, उसके पहले हम हिंदू शाही राज्य का इतिहास संक्षिप्त में जान लेते हैं। दोस्तों, हिंदू शाही राज्य वर्तमान के कश्मीर और पंजाब क्षेत्र में विस्तारित था और इस राज्य की राजधानी उद्भांड थी। उद्भांड को ही कुछ पुस्तकों में ओहिंद और कुछ अन्य पुस्तकों में वैहिंद कहा गया है। यहाँ एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना एक ब्राह्मण मंत्री कल्लार के द्वारा की गई थी। कल्लार का ही उत्तराधिकारी जयपाल हुआ था, जो सुबुक्तगीन से भी पराजित हुआ था और महमूद गजनबी से पराजित होने के उपरांत जयपाल ने आत्महत्या कर ली थी। जयपाल का उत्तराधिकारी आनंदपाल हुआ। आनंदपाल भी 1006 ईस्वी और 1009 ईस्वी में महमूद गजनबी से पराजित हुआ। आनंदपाल का उत्तराधिकारी त्रिलोचन पाल हुआ और त्रिलोचन पाल भी 1018 ईस्वी में महमूद गजनबी से पराजित हुआ। त्रिलोचन पाल का उत्तराधिकारी भीमपाल हुआ। भीमपाल भी 1021 ईस्वी में महमूद गजनबी से पराजित हुआ। अंततः 1026 ईस्वी में भीमपाल की मृत्यु हो गई और इसकी मृत्यु के साथ ही हिंदू शाही राज्य का अंत हो गया और इस राज्य के क्षेत्र में महमूद गजनबी का अधिकार स्थापित हो गया। तो हिंदू शाही राज्य के संबंध में हमने क्या जाना कि यह राज्य कश्मीर और पंजाब के आसपास था। इस राज्य की स्थापना कल्लार के द्वारा की गई थी। इस राज्य की राजधानी उद्भांड, ओहिंद या बहिंद थी। कल्लार का उत्तराधिकारी जयपाल हुआ था, जिसने महमूद गजनबी से पराजित होने के उपरांत आत्महत्या कर ली थी। उसका उत्तराधिकारी आनंदपाल हुआ, वह भी 1006 और 1009 ईस्वी में महमूद गजनबी से पराजित हुआ। आनंदपाल का उत्तराधिकारी त्रिलोचन पाल हुआ। त्रिलोचन पाल भी 1018 ईस्वी में महमूद गजनबी से पराजित हुआ। उसका उत्तराधिकारी भीमपाल हुआ। भीमपाल 1021 ईस्वी में पराजित हुआ और 1026 ईस्वी में जब भीमपाल की मृत्यु हुई, उसी के साथ हिंदू शाही राज्य का पतन हो गया। तो ये सब आक्रमण या फिर ये सब उत्तराधिकारी याद रखने आवश्यक नहीं है। हिंदू शाही राज्य के संबंध में आप केवल इतना ही याद रखें कि इस राज्य की स्थापना कल्लार के द्वारा की गई थी। इस राज्य के शासक जयपाल ने महमूद गजनबी से पराजित होने के उपरांत आत्महत्या कर ली थी और इस राज्य की राजधानी उद्भांड, ओहिंद या वैहिंद में थी। क्लियर मित्रों?
दोस्तों, महमूद गजनवी ने 1004 1005 ईस्वी में पंजाब स्थित भेरा पर आक्रमण किया। इस समय भेरा के शासक बीजी राय थे। महमूद गजनवी ने बीजी राय को भी पराजित किया और बीजी राय ने भी महमूद गजनवी से पराजित होने के उपरांत आत्मग्लानि बस आत्महत्या कर ली। तो एक तरफ़ जयपाल ने महमूद गजनवी से पराजित होने के बाद आत्महत्या कर ली थी और दूसरी तरफ़ पंजाब स्थित भीरा के शासक बीजी राय ने भी महमूद गजनवी से पराजित होने के उपरांत आत्महत्या कर ली थी। इसके उपरांत महमूद गजनवी ने पंजाब स्थित भटिंडा के किले को जीता, जो कि 1005 ईस्वी में आक्रमण किया गया। फिर महमूद गजनवी ने 1006 ईस्वी में मुल्तान पर आक्रमण किया और मुल्तान के शासक दाऊद को पराजित करके मुल्तान पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। और इस मौके पर महमूद गजनवी ने भेरा और मुल्तान की ज़िम्मेदारी सुखपाल नामक व्यक्ति को सौंप दी। सुखपाल हिंदू शाही राज्य के शासक जयपाल का पुत्र था, किंतु इस समय तक सुखपाल ने चूँकि इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था, इसलिए महमूद गजनवी ने भेरा और मुल्तान की ज़िम्मेदारी सुखपाल को सौंप दी थी। हालाँकि जब महमूद गजनवी मुल्तान से वापस गजनी लौट गया तो सुखपाल ने पुनः हिंदू धर्म स्वीकार कर लिया। इसलिए सुखपाल को दंडित करने के लिए महमूद गजनवी ने 1008 ईस्वी में पुनः मुल्तान पर आक्रमण किया और सुखपाल को पराजित करके उसे बंदी बना लिया। यही हमने देखा था कि 1008 ईस्वी में उसने मुल्तान को पुनः जीता और 1009 ईस्वी में मुल्तान से आगे बढ़कर के हिंदू शाही राज्य पर आक्रमण किया और हिंदू शाही राज्य के शासक आनंदपाल को पराजित किया। आनंदपाल को पराजित करने के उपरांत आगे बढ़कर के उसने राजस्थान पर आक्रमण किया और राजस्थान में अलवर राज्य में स्थित नारायणपुर को जीता। तो 1009 ईस्वी में जब महमूद गजनवी भारत आया तो रास्ते में उसने मुल्तान जीता, हिंदू शाही राज्य को जीता और अलवर स्थित नारायणपुर को भी जीतने में उसे सफलता प्राप्त हुई। फिर महमूद गजनवी ने 1014 ईस्वी में पंजाब स्थित थानेश्वर को भी जीतने में सफलता अर्जित की। तो ये महमूद गजनवी के कुछ महत्वपूर्ण आक्रमण थे, लेकिन मैंने पहले ही बताया कि इनमें से केवल पहला महत्वपूर्ण आक्रमण आपको याद रखना है, जो कि 1000 ईस्वी में महमूद गजनवी के द्वारा हिंदू शाही राज्य के विरुद्ध किया गया था और उस आक्रमण के दौरान महमूद गजनवी ने हिंदू शाही राज्य की सीमा में स्थित कुछ दुर्गों को जीतने में सफलता प्राप्त की थी। क्लियर है विद्यार्थियों? महमूद गजनवी ने भारत में एक महत्वपूर्ण आक्रमण 1018 ईस्वी में किया।
यह आक्रमण कन्नौज के शासक राज्यपाल के विरुद्ध किया गया। इस समय कन्नौज के शासक राज्यपाल थे, जो कि गुर्जर प्रतिहार वंश के राजपूत शासक थे। कन्नौज उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास स्थित एक स्थान है। कन्नौज राज्य में ही मथुरा और वृंदावन का क्षेत्र पड़ता था और यहाँ के मंदिर कन्नौज के शासक राज्यपाल के अधीन थे। महमूद गजनवी ने 1018 ईस्वी में मथुरा और वृंदावन के मंदिरों पर आक्रमण करके न केवल इन मंदिरों में संचित धन संपत्ति को लूटा, बल्कि उसने इन मंदिरों को नष्ट भी कर दिया। राज्यपाल ने महमूद गजनवी के आक्रमण का सामना करने का कोई प्रयास नहीं किया। महमूद गजनवी यहाँ से धन दौलत लूट करके वापस गजनी लौट गया। कहते हैं, इस मौके का लाभ उठाया राज्यपाल के पड़ोसी राजा विद्याधर ने। विद्याधर कालिंजर का शासक था। कालिंजर उत्तर प्रदेश में है। विद्याधर चंदेल वंश का राजपूत शासक था और विद्याधर और राज्यपाल की आपसी शत्रुता थी। विद्याधर ने भारत के हिंदू राजाओं को यह कह करके राज्यपाल के विरुद्ध भड़काया कि यह राज्यपाल कैसा हिंदू शासक है। एक मुस्लिम आक्रमणकारी ने मथुरा और वृंदावन के हिंदू मंदिरों को नष्ट किया और राज्यपाल ने उसे रोकने का प्रयास भी नहीं किया। और भड़का करके विद्याधर ने हिंदू राजाओं का सैनिक सहयोग प्राप्त करके राज्यपाल पर आक्रमण करके राज्यपाल को मौत के घाट उतार दिया। तो प्रश्न यह भी पूछा जा सकता है कि अंतिम गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक राज्यपाल की हत्या किसके द्वारा की गई थी? विद्याधर के द्वारा की गई थी। क्लियर विद्यार्थियों? जब यह जानकारी महमूद गजनवी को प्राप्त हुई तो महमूद गजनवी ने एक हजार उन्नीस ईस्वी में विद्याधर को दंडित करने के लिए उसके राज्य कालिंजर पर आक्रमण किया। इतिहासकार मानते हैं कि एक नदी के दोनों तरफ, एक तरफ विद्याधर की सेना थी और दूसरे तरफ महमूद गजनवी की सेना थी। कई दिनों और कई रात्रि तक दोनों की सेनाएँ एक दूसरे के आमने सामने खड़ी रहीं। दोनों में से कोई भी दूसरे पर आक्रमण करने का साहस नहीं कर सका। लेकिन एक रात्रि के दिन विद्याधर अपनी पूरी सेना लेकर के पीछे हट गया और महमूद गजनवी ने आगे बढ़कर के कालिंजर में कुछ लूटमार की और फिर वो वापस चला गया। फिर महमूद गजनवी ने 1021, 1022 ईस्वी में ग्वालियर के शासक कीर्तिराज को पराजित किया और ग्वालियर में लूटमार की और इसी अभियान के दौरान 1023 ईस्वी में उसने पुनः कालिंजर पर आक्रमण किया, लेकिन वह विद्याधर को पराजित नहीं कर सका। यहाँ यह महत्वपूर्ण प्रश्न उपस्थित होता है कि भारत का एकमात्र ऐसा हिंदू शासक कौन था जो महमूद गजनवी से कभी भी पराजित नहीं हुआ, तो उसका नाम था विद्याधर। विद्याधर ऐसा भारत का एकमात्र राजपूत शासक था जो महमूद गजनवी से कभी भी पराजित नहीं हुआ था। लेकिन आगे चल करके विद्याधर और महमूद गजनवी के मध्य एक संधि हो गई और उस संधि के आधार पर विद्याधर ने अपने राज्य में स्थित पंद्रह दुर्ग या किले महमूद गजनवी को दे दिए और दोनों के मध्य समझौता हो गया। दोस्तों, महमूद गजनवी ने भारत में सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण गुजरात में किया। गुजरात में पूरे भारत में प्रसिद्ध एक महत्वपूर्ण मंदिर था सोमनाथ का मंदिर, और इस मंदिर में संचित धन संपत्ति की चर्चा विदेशों तक में थी। इसलिए यहाँ संचित धन संपत्ति को लूटने के लिए महमूद गजनवी ने गुजरात का अभियान किया। महमूद गजनवी 1024 ईस्वी में गजनी से गुजरात की ओर प्रस्थान किया और 1025 ईस्वी में गुजरात की राजधानी अनहिलवाड़ा पहुंचा। इस समय गुजरात की राजधानी क्या थी? अनहिलवाड़ा। और गुजरात में चालुक्य वंश या सोलंकी वंश के शासक भीमदेव प्रथम का शासन था। भीमदेव प्रथम को ही कुछ पुस्तकों में मूल राज प्रथम कहा गया है। तो महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में गुजरात की राजधानी अनहिलवाड़ा पर आक्रमण किया और अनहिलवाड़ा पर लूटमार की। इस समय भीमदेव प्रथम ने महमूद गजनवी के आक्रमण को रोकने का कोई प्रयास नहीं किया। फिर महमूद गजनवी 1025 ईस्वी में ही आगे बढ़ करके सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण करता है। सोमनाथ का मंदिर गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में स्थित था और यहाँ भगवान शिव का मंदिर था। दोस्तों, माना जाता है कि इस मंदिर में एक शिवलिंग था और वह शिवलिंग हवा में उड़ता था, इसलिए पूरे भारत के श्रद्धालुओं के बीच में यह मंदिर आश्चर्य का विषय था। इसलिए दूर दराज के क्षेत्रों से भी लोग यहाँ आते थे शिवलिंग के दर्शन करने और चढ़ावा चढ़ाते थे। इसलिए धन संपदा के दृष्टिकोण से यह भारत का सबसे संपन्न मंदिर था। सोमनाथ के मंदिर पर महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में आक्रमण किया। इसकी तिथि आपको याद रखनी है। पूछा जाता है प्रश्न कि महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पर कब आक्रमण किया था? 1025 ईस्वी में आक्रमण किया था। महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर को नष्ट कर दिया और यहाँ संचित धन संपत्ति को भी लूटा और इस दौरान महमूद गजनवी ने कई निर्दोष ब्राह्मणों की हत्याएं भी की।
माना जाता है कि जब महमूद गजनवी ने शिवलिंग को हवा में उड़ते हुए देखा तो महमूद गजनवी ने अपने लोगों को आदेश दिया कि इस मंदिर की छत को तोड़ा जाए, और जब छत को तोड़ा गया तो वह शिवलिंग टेढ़ा हो गया। तो महमूद गजनवी यह समझ गया कि चुंबकीय शक्ति के माध्यम से इस शिवलिंग को हवा में रखा गया था। और फिर महमूद गजनवी के लोगों ने जब पूरी छत तोड़ दी, तब यह शिवलिंग हवा से नीचे गिर गया। इस शिवलिंग को तोड़ करके महमूद गजनवी ने इसके पत्थरों को गजनी स्थित जामा मस्जिद की सीढ़ियों में चुनवा दिया, ताकि यदि मुस्लिम जनता मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए जाए तो इस पत्थर पर अपने पैर रखते हुए आगे बढ़े। दोस्तों, सोमनाथ के मंदिर पर सफलतापूर्वक आक्रमण करने के उपरांत यहाँ संचित धन संपत्ति लेकर के जब महमूद गजनवी वापस गजनी की ओर लौटा तो उसे सिंध होकर के लौटना पड़ा। लेकिन सिंध में इस समय समुद्री लुटेरे थे और उन समुद्री लुटेरों ने महमूद गजनवी को परेशान किया। माना जाता है महमूद गजनवी का कुछ धन भी समुद्री लुटेरों के द्वारा लूट लिया गया। उस समय तो महमूद गजनवी ने उनके खिलाफ कोई प्रयास नहीं किया, लेकिन जब वह अपनी बची हुई धन संपदा लेकर के गजनी सुरक्षित पहुँच गया और अपनी संपदा को गजनी में उसने सुरक्षित रख दिया, तो फिर सिंध के इन समुद्री लुटेरों यानी जाटों को दंडित करने के लिए महमूद गजनवी ने भारत पर अपना अंतिम आक्रमण एक हजार सत्ताईस ईस्वी में किया। तो महमूद गजनवी का भारत में किया गया अंतिम आक्रमण कब हुआ? एक हजार सत्ताईस ईस्वी में। कहाँ हुआ? सिंध पर हुआ। और सिंध के जाटों का महमूद गजनवी ने कत्लेआम किया। यहाँ भी उसने अत्यधिक मात्रा में धन संपत्ति लूटी। इसके उपरांत महमूद गजनवी को भारत पर आक्रमण करने की आवश्यकता ही नहीं रह गई, क्योंकि सोमनाथ के मंदिर से उसे इतनी धन दौलत प्राप्त हुई थी कि वो अपना जीवन सफलतापूर्वक जी सकता था। तो धन के दृष्टिकोण से महमूद गजनवी के द्वारा भारत पर किया गया सबसे सफल आक्रमण कहाँ का आक्रमण था? गुजरात के मंदिर सोमनाथ पर किया गया आक्रमण था। और सोमनाथ के मंदिर पर कब आक्रमण किया गया? 1025 ईस्वी में। प्रथम आक्रमण कब किया गया? 1000 ईस्वी में। और अंतिम आक्रमण कब किया गया? 1027 ईस्वी में। इसके पश्चात महमूद गजनवी बीमार पड़ गया और 1030 ईस्वी में महमूद गजनवी की मृत्यु हो गई।
तो दोस्तों, यह थे महमूद गजनवी के द्वारा भारत पर किए गए कुछ महत्वपूर्ण आक्रमण। एक बार फिर से मैं रिवाइज करा रहा हूं। पहली महत्वपूर्ण बात कि महमूद गजनवी गजनी का शासक था। शासक बनने के उपरांत उसने खलीफा से शासन करने की स्वीकृति प्राप्त की, तो खलीफा ने खुश होकर के उसे सुल्तान की उपाधि दी और यमीन उद्दौला एवं अमीन उल मिल्लत की उपाधियां दी। इससे महमूद गजनवी भी खुश हुआ और उसने खलीफा को कमिटमेंट किया कि मैं प्रत्येक वर्ष भारत पर आक्रमण करके वहां से धन दौलत लूट करके लाऊंगा। महमूद गजनवी ने भारत में कुल सत्रह आक्रमण किए, जिनमें से प्रथम आक्रमण एक हजार ईस्वी में हिंदू शाही राज्य के विरुद्ध किया गया और इस आक्रमण के दौरान उसने हिंदू शाही राज्य की सीमा में स्थित कुछ दुर्गों को जीतने में सफलता प्राप्त की। फिर 1001, 1002 ईस्वी में उसने हिंदू शाही राज्य के शासक जयपाल को पराजित किया। हालांकि जयपाल ने हर्जाना देकर के अपने आप को कारागार से मुक्त कराया, लेकिन निरंतर पराजित होने से स्वयं को अपमानित महसूस करते हुए जयपाल ने आत्महत्या कर ली। जयपाल हिंदू शाही राज्य का शासक था। हिंदू शाही राज्य वर्तमान में कश्मीर एवं पंजाब के क्षेत्र में स्थित था। हिंदू शाही राज्य की राजधानी उद्भांड थी। उद्भांड को ओहिंद एवं बैहिंद भी कहा जाता है। इस राज्य की स्थापना कल्लार के द्वारा की गई थी। कल्लार का उत्तराधिकारी जयपाल, जयपाल का आनंदपाल, आनंदपाल का त्रिलोचनपाल, त्रिलोचनपाल का भीमपाल और अंतिम शासक भीमपाल हुआ। भीमपाल की मृत्यु 1026 ईस्वी में हुई और इस तरह से हिंदू शाही राज्य का अंत हो गया। महमूद गजनवी ने फिर भारत पर अपना महत्वपूर्ण आक्रमण 1018 ईस्वी में कन्नौज पर किया और कन्नौज स्थित मथुरा एवं वृंदावन के मंदिरों को लूटा और इस अभियान के दौरान कन्नौज के शासक राज्यपाल ने महमूद गजनवी को रोकने का प्रयास नहीं किया, इसलिए राज्यपाल के विरोधी शासक विद्याधर को राज्यपाल के विरुद्ध मौका मिल गया और विद्याधर ने हिंदू राजाओं के सहयोग से राज्यपाल पर आक्रमण करके राज्यपाल को मौत के घाट उतार दिया। फिर महमूद गजनवी ने विद्याधर को दंडित करने के लिए 1019 ईस्वी में आक्रमण किया, लेकिन वो विद्याधर को पराजित नहीं कर सका क्योंकि विद्याधर अपनी सेना लेकर के रात्रि में निकल भागे। अंततः महमूद गजनवी ने 1021, 1022 ईस्वी में ग्वालियर को जीता। 23 में पुनः विद्याधर के राज कालिंजर पर आक्रमण किया, हालांकि वो विद्याधर को पराजित नहीं कर सका। इस तरह से भारत का एकमात्र राजपूत शासक विद्याधर था जो महमूद गजनवी से कभी भी पराजित नहीं हुए थे। दोस्तों, विद्याधर ने महमूद गजनवी से एक संधि कर ली। उस संधि के आधार पर विद्याधर ने महमूद गजनवी को पंद्रह दुर्ग गिफ्ट में दिए, उपहार में दिए। फिर महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में गुजरात की राजधानी अनहिलवाड़ा पर आक्रमण किया, वहां लूटमार की। वहां से आगे बढ़कर के उसने गुजरात स्थित सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण किया। धन के दृष्टिकोण से सोमनाथ के मंदिर पर किया गया आक्रमण महमूद गजनवी के द्वारा किया गया सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण था और महमूद गजनवी ने भारत में अपना अंतिम आक्रमण 1027 ईस्वी में सिंध के विरुद्ध किया। सिंध के जाटों को दंडित किया गया और उनका कत्लेआम किया गया और यहाँ पर भी लूटमार की गई। और फिर 1030 ईस्वी में महमूद गजनवी की गजनी में मृत्यु हो गई। महमूद गजनवी के इन आक्रमणों के परिणाम स्वरूप भारत के उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के कुछ क्षेत्रों में गजनवी वंश के शासकों का अधिकार स्थापित हो गया, जैसे अफगानिस्तान, मुल्तान और पंजाब पर गजनवी वंश के शासकों का अधिकार स्थापित हो गया। तो ये क्षेत्र किसके अधिकार में चले गए? महमूद गजनवी और उसके उत्तराधिकारियों के अधिकार में चले गए। दोस्तों, महमूद गजनवी के संबंध में यह माना जाता है कि वह पहला ऐसा मुस्लिम शासक था जिसे खलीफा ने सुल्तान की उपाधि दी थी। इस तरह से इतिहास में उसे प्रथम सुल्तान माना जाता है। इसके अतिरिक्त महमूद गजनवी ने गाजी की उपाधि भी धारण की थी। गाजी का अर्थ होता है विधर्मियों का नाश करने वाला। विधर्मी कौन? जो इस्लाम धर्म नहीं मानते वो सब विधर्मी। तो चूंकि महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण करके यहाँ के विधर्मियों का नाश किया था, इसलिए उसने गाजी की उपाधि धारण की थी। तो इतिहास में सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गजनवी और इतिहास में गाजी की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गजनवी था। इसके अलावा महमूद गजनवी को बुत शिकन भी कहा जाता है। ये तीनों उपाधियां महत्वपूर्ण हैं। बुत शिकन का अर्थ होता है मूर्ति भंजक, अर्थात मूर्तियों को तोड़ने वाला। तो महमूद गजनवी जब भी भारत के मंदिरों पर आक्रमण करता, वो भारतीय देवी देवताओं की मूर्तियों को तोड़ देता था, इसलिए उसे इतिहास में बुत शिकन के नाम से भी जाना जाता है। महमूद गजनवी के संबंध में अन्य महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि वह केवल एक आक्रमणकारी या वीर योद्धा ही नहीं था, बल्कि वह विद्वानों का महान संरक्षक भी था। उसने कई विद्वानों को अपने दरबार में संरक्षण दे रखा था। कहते हैं महमूद गजनवी के दरबार में एक इतिहासकार रहता था जिसका नाम उतबी था, और उतबी ने एक किताब लिखी है तारीख ए यामिनी या किताब उल यामिनी। यह पुस्तक महत्वपूर्ण है। प्रश्न पूछा जाता है कि महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? उतबी था। और उतबी की रचना कौन सी थी? तारीख यामिनी या किताब उल यामिनी। उसी प्रकार महमूद गजनवी के कहने पर उसी के समय फिरदौसी ने एक पुस्तक लिखी थी शाहनामा।
कहते हैं महमूद गजनवी ने फिरदौसी से यह कहा था कि तुम ईरान के शासकों पर एक पुस्तक लिखो। ईरान के शासकों पर क्यों? क्योंकि महमूद गजनवी मूल रूप से ईरानी था, तो इसने अपने पूर्वजों का इतिहास लिखने के लिए फिरदौसी से कहा। और फिरदौसी को महमूद गजनवी ने यह कहा कि मैं तुम्हें प्रत्येक छंद के लिए एक दीनार दूंगा। तो फिरदौसी ने कई महीनों की मेहनत के बाद, कई सालों की मेहनत के बाद एक पुस्तक लिखी शाहनामा, जिसमें हमें ईरान के शासकों का इतिहास प्राप्त होता है। और इस पुस्तक में एक हजार छंद थे। लेकिन जब पेमेंट करने की बारी आई तो महमूद गजनवी ने सोने के सिक्के अर्थात दीनार में पेमेंट ना करके चांदी के सिक्कों में पेमेंट करने का आदेश दिया कि इसे चांदी की एक हजार मुद्राएं दी जाएं। तो फिरदौसी नाराज हो गया और फिरदौसी ने ये मुद्राएं लेने से इनकार कर दिया। माना जाता है उसके बाद फिरदौसी अपनी रचनाओं में महमूद गजनवी की आलोचना करने लगा, जिससे महमूद गजनवी जनता के बीच में अलोकप्रिय होने लगा। और महमूद गजनवी फिरदौसी की इस करतूत से डर गया और फिर महमूद गजनवी ने अपने लोगों को आदेश दिया कि भैया उसे जाकर के सोने की मुद्राएं देकर के आओ। और एक बैलगाड़ी में सोने की मुद्राएं लेकर के महमूद गजनवी के द्वारा भेजे गए लोग फिरदौसी के पास जब पहुंचे, तब तक फिरदौसी की मृत्यु हो चुकी थी और उसका जनाजा निकल रहा था। उन लोगों ने वह धन फिरदौसी की एकमात्र संतान उसकी पुत्री को देना चाहा, लेकिन उसकी पुत्री ने भी इस धन को लेने से इनकार कर दिया। तो फिरदौसी के द्वारा लिखी गई पुस्तक शाहनामा विशेष रूप से महत्वपूर्ण है और एक बार यह पुस्तक मध्य प्रदेश पीएससी में पूछी भी गई है। दोस्तों, शाहनामा को अफगानिस्तान का महाभारत भी कहा जाता है और फिरदौसी को पूरब का होमर भी कहा जाता है। पूरब का होमर यानी यह कि इतिहासकारों ने पूरे विश्व को दो भागों में बांटा है, पश्चिमी विश्व और पूर्वी विश्व। पश्चिमी विश्व के अंतर्गत आते हैं यूरोपीय देश और अमेरिकी देश, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के सभी देश। और पूर्वी विश्व के अंतर्गत आते हैं एशिया के सभी देश, अफ्रीका के सभी देश। तो महमूद गजनवी के शासनकाल में जो विद्वान फिरदौसी हुआ, उसे पूर्व का होमर भी कहा जाता है। होमर यूनान का रहने वाले एक प्रसिद्ध कवि थे, विद्वान थे, जिनका समय नौवीं से दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व था। और होमर ने दो महत्वपूर्ण महाकाव्य लिखे थे, एक इलियट और दूसरा ओडिसी। इलियट नामक महाकाव्य पर ही हॉलीवुड में एक महत्वपूर्ण फिल्म बनाई गई है, ट्रॉय।
जिसमें आप यह देखते हैं कि ट्रॉय व यूनान के मध्य एक युद्ध हुआ और उस युद्ध में ट्रॉय के एक वीर सिपाही एक्लीज की वीरता को दिखाया गया है। तो यह फ़िल्म इलियट नामक महाकाव्य पर ही आधारित है। आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। फिरदौसी के अतिरिक्त महमूद गजनबी के समय पे अल बरूनी भी एक महत्वपूर्ण विद्वान हुआ और जब महमूद गजनबी ने भारत पर आक्रमण किए, तब उन्हीं आक्रमणों के दौरान अल बरूनी भारत आ गया और भारत में ही स्थायी रूप से बस गया। तो एक प्रश्न यह भी पूछा जाता है कि भारत आने वाला प्रथम मुस्लिम विद्वान कौन था? अल बरूनी अल बरूनी ने भारत में जो कुछ देखा सुना, उसके आधार पर उसने एक पुस्तक लिखी, किताब उल हिंद, जिसे तारीख ए हिंद या तहकीक ए हिंद भी कहा जाता है। और इस पुस्तक से उस युग की महत्वपूर्ण राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक जानकारी हमें प्राप्त होती है। अल बरूनी और उसकी इस पुस्तक के संबंध में डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे जब हम सल्तनत कालीन साहित्यिक स्रोत पढ़ेंगे। तो भारत आने वाला प्रथम मुस्लिम विद्वान कौन था? अल बरूनी। इसकी पुस्तक का नाम क्या है? किताब उल हिंद या तहकीक ए हिंद या तारीख ए हिंद। इसके अलावा महमूद गजनबी के दरबार में बैहाकी नामक विद्वान भी रहता था, जिसे ब्रिटिश इतिहासकार लेन पुल ने पूर्वी पेप्स कहा है। पेप्स इटली के एक विद्वान थे। तो पूरब का पेप्स किसे कहा गया है? बैहाकी को कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है? लेन पुल के द्वारा कहा गया है। और बैहाकी ने एक पुस्तक लिखी है, तारीख ए सुबुक्तगीन। इन विद्वानों के अलावा महमूद गजनवी के दरबार में खुरासान का एक विद्वान तुसी रहता था। इसके अलावा उसके दरबार में उजारी, उंसूरी, असजदी, फर्रुखी, फराबी जैसे विद्वान भी रहते थे। तो कई विद्वानों को उसने अपने दरबार में संरक्षण भी प्रदान किया था, जिनमें महत्वपूर्ण कौन कौन से हैं? उतबी, अलबरूनी, फिरदौसी, ये तीन विद्वान विशेष रूप से महत्वपूर्ण है जो आप लोगों को याद रखने चाहिए। इन विद्वानों को संरक्षण देने के अलावा महमूद गजनबी ने गजनी में कई निर्माण कार्य भी करवाए। उसने गजनी में कई विश्वविद्यालय बनवाए, पुस्तकालय बनवाए, अजायब घर का निर्माण भी करवाया, अजायब घर यानी चिड़ियाघर जैसा। और साथ ही साथ महमूद गजनबी ने गजनी में नवार नदी पर एक बाँध भी बनवाया जिसे बाढ़ ए सुल्तान कहा जाता है। तो उसने गजनी में कई पुस्तकालय बनवाए, विश्वविद्यालय बनवाए, गजनी में जामा मस्जिद बनवाई, अजायब घर बनवाया, नवार नदी पर बाढ़ सुल्तान नामक बाँध बनवाया। ये समस्त निर्माण कार्य महमूद गजनवी के द्वारा ही किए गए। महमूद गजनवी पहला ऐसा मुस्लिम शासक था जिसने भारतीय ढंग के सिक्के जारी किए और उन सिक्कों को इतिहास में दिल्ली वाला नाम से जाना जाता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक बार यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया है कि दिल्ली वाला क्या था। तो दिल्ली वाला एक सिक्का था। ये भारतीय ढंग के सिक्के थे जो कि महमूद गजनवी के द्वारा जारी किए गए थे। साथ ही साथ महमूद गजनवी ने कुछ ऐसी मुद्राएँ भी जारी की जिनमें एक तरफ़ अरबी भाषा में महमूद गजनवी का नाम खुदा हुआ था और दूसरी तरफ़ संस्कृत भाषा में उसका नाम खुदा हुआ था, संस्कृत भाषा एवं देवनागरी लिपि में। संस्कृत भाषा व देवनागरी लिपि में महमूद का नाम खुदा हुआ था। महमूद अव्यक्त मेकम मोहम्मद अवतार निरु रबी महमूद, इसे याद करने की आवश्यकता नहीं है। केवल आपको यह याद रखना है कि किस मुस्लिम शासकों ने अपनी मुद्राओं में अरबी भाषा के साथ साथ संस्कृत भाषा का भी उपयोग किया। तो वह महमूद गजनवी था जिसने अपनी मुद्राओं में अरबी भाषा के साथ साथ संस्कृत भाषा में भी लेख अंकित करवाए। इस तरह से ये महमूद गजनवी की उपलब्धियाँ थीं जो इस बात की ओर संकेत करती हैं कि वह न केवल एक साम्राज्य निर्माता था बल्कि वह कला विद्वान का महान संरक्षक भी था और उसने कला के क्षेत्र में कई निर्माण कार्य करवाए और अपने दरबार में कई महान विद्वानों को संरक्षण भी प्रदान किया। 1030 ईस्वी में महमूद गजनवी की मृत्यु हो गई, लेकिन उसके आक्रमण का महत्वपूर्ण प्रभाव यह पड़ा कि अफगानिस्तान, मुल्तान और पंजाब इन क्षेत्रों पर गजनवी वंश का राज्य स्थापित हो गया। क्लियर है दोस्तों? लेकिन महमूद गजनवी के द्वारा भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना अभी नहीं की गई। भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना मोहम्मद गौरी के द्वारा की गई, जो हम आगे पढ़ेंगे, अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें, खुश रहें, प्रसन्न रहें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।